एनडीटीवी के पत्रकार हैं, उनका यह ट्वीट और उन्होंने बाकायदा दस्तावेज के साथ यह प्रमाण पेश किया है। खबर क्या है मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं, फिर मैं आपको एफिडेविट पढ़ के सुनाना चाहूंगा। आपके पूरे स्क्रीन पर Aaryan khan मामले में नया खुलासा। इस मामले में गवाह प्रभाकर सैल ने एफिडेविट के जरिए बताया कि गोसावी के कहने पर वो येलो गेट पहुंचे। उन्होंने गोसावी को कहते सुना कि 8 करोड़ रुपए Samir Wankhede को देने हैं। कौन Samir Wankhede? NCB के प्रमुख Samir Wankhede. NCB ने गवाह बनाकर 10 ब्लैंक पेपर पर दस्तखत लिए, पैसों से भरे बैग का भी जिक्र। आपकी स्क्रीन पर दोस्तों यह है किरण गोसावी। कौन किरण गोसावी? ये वो आदमी है दोस्तों जो एक प्राइवेट डिटेक्टिव है। ये वो आदमी है जिसका एक आपराधिक इतिहास है। ये आदमी इस वक्त भगोड़ा चल रहा है और यही आदमी, आपको याद होगा, नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने जब उस क्रूज पर रेड मारी थी जिसके बाद Aaryan khan को गिरफ्तार किया गया था, यह आदमी उस रेड में था। इसके साथ साथ एक और आदमी मनीष भानुशाली रेड में था जो कि बीजेपी नेता है। NCB नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो की रेड में बीजेपी नेता शामिल होते हैं और आपराधिक इतिहास के जो लोग हैं वो शामिल होते हैं। मगर जो बड़ी खबर यहां सोहित मिश्रा बता रहे हैं वो मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। इसके मुताबिक Samir Wankhede को कथित तौर पर 8 करोड़ रुपए देने की बात की जा रही है। मैं पढ़ के सुनाना चाहता हूं, होश फाख्ता करने वाली खबर है। अगर यह सही है तो Samir Wankhede को अपने पद से इस्तीफा दे देना चाहिए। खबर क्या कहती है, अंग्रेजी में है, फिर मैं उसका हिंदी में अनुवाद करूंगा। After some time, KP Gosavi came down and met one person named Sam D'Souza at 500 meters away from the NCB office. Sam D'Souza spoke to KP Gosavi for 5 minutes and again after going around the NCB office, they said Sam D'Souza and KP Gosavi got down from the car and met again. यहां पर दोस्तों बात की जा रही है एक सैम डिसूजा नाम के आदमी और केपी गोसावी के बीच मुलाकात के ऊपर। आगे, after that, KP Gosavi left in the white Innova and Sam D'Souza's Innova Crysta followed us. Then we stopped at Lower Parel Bridge near Big Bazaar and Sam also stopped at the said station. अब इसके बाद दोस्तों जो पंक्ति आने वाली है वो होश उड़ा देने वाली है। सैम वानखेड़े को इसका जवाब देना पड़ेगा। Till such time we reached Lower Parel, KP Gosavi was talking to Sam on the phone and stated that you put a bomb of 25 crores and let's settle at 18 final because we have to get give 8 crores to Samir Wankhede. क्या कह रहे हैं केपी गोसावी? यह आदमी केपी गोसावी सैम डिसूजा को कहता है कि यार तुमने 25 करोड़ का फिगर दे दिया था, अब 25 करोड़ कौन देगा? तुम 25 करोड़ नहीं 18 करोड़ की बात करो, क्योंकि इसी 18 करोड़ से हमें Samir Wankhede को 8 करोड़ देने हैं।
वो NCB प्रमुख Samir Wankhede, जिसके पूरे कामकाज पर सवाल उठाया जा रहा है, वो NCB प्रमुख Samir Wankhede जो मीडिया के सामने खुलेआम इंटरव्यूज दे रहा है, जबकि एक सरकारी मुलाजिम ऐसे इंटरव्यूज नहीं दे सकता, उसके बारे में एक रिटन एफिडेविट में, एक लिखित एफिडेविट में यह दावा किया जा रहा है कि उन्हें आठ करोड़ रुपए दिए जाने थे। यह मामला बहुत गंभीर है दोस्तों, हम इससे मुंह नहीं पलट सकते हैं। और मैं दावे के साथ कह सकता हूं कोई गोदी मीडिया न्यूज चैनल इस खबर को नहीं उठाने वाला है, क्योंकि अगर यह खबर उठाई जाएगी तो इनका पूरा केस ही गिर जाएगा, क्योंकि ये लोग लगातार शाहरुख खान पर निशाना साध रहे हैं, Aaryan खान पर निशाना साध रहे हैं। और अब इस मामले के बाद इस रिटन एफिडेविट में जिसमें दावा किया जा रहा है कि Samir Wankhede को आठ करोड़ रुपए दिए जाने थे, एक सरकारी मुलाजिम को अलेजेडली कथित तौर पर आठ करोड़ दिए जाने थे, यह खबर तो होश फाख्ता करने वाली है। और Samir Wankhede का क्या किरदार है, किरण गोसावी का क्या किरदार है, वो मैं आपको आगे जाके बताऊंगा, मगर मगर उससे पहले मैं बात करना चाहता हूं दोस्तों Aaryan खान मामले की। ये तस्वीरें देखिए दोस्तों, आज से करीब डेढ़ दो हफ्ते की पहले की तस्वीरें हैं जिसमें सलमान खान मन्नत पहुंचते हैं शाहरुख खान से मिलने। जैसे कि आप जानते हैं कि 26 तारीख तक शाहरुख खान के बेटे Aaryan खान जो हैं वो जेल में हैं, मुंबई के आर्थर रोड जेल में हैं। उनके पास से कोई ड्रग्स बरामद नहीं हुआ है। उनकी मेडिकल जांच में बिल्कुल पुष्टि नहीं हुई है कि उन्होंने ड्रग्स लिए थे। उनके अंतर्राष्ट्रीय ड्रग कार्टेल्स के साथ रिश्ते हैं, इसको लेकर नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पास कोई प्रमाण नहीं है, फिर भी Aaryan खान इस वक्त जेल में है। यह अपने आप में बहुत हास्यास्पद मामला बना हुआ है। और यही वजह है कि सलमान आज अपने दोस्त शाहरुख खान के साथ खड़े हुए हैं। मगर आज मैं कुछ और सवाल पूछना चाहता हूं। यह तस्वीर देखिए, जब संजय दत्त के पास ए के फोर्टी सेवन मिला था और जब टाडा के अंतर्गत वो जेल में बंद थे, 1990 से तिरानवे के बीच का वो दौर है, तब तमाम फिल्म स्टार्स जो हैं संजय दत्त के साथ खड़े थे। यहां तो यह प्रमाणित भी नहीं हुआ है कि Aaryan खान के ताल्लुकात हैं इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल्स के साथ। मैं यह समझना चाहता हूं कि यह चेहरे इस वक्त क्यों नहीं है शाहरुख के साथ। अक्षय कुमार जो उस वक्त खड़े थे संजय दत्त के साथ जब उन पर आतंकवाद के आरोप थे, अजय देवगन जो उस वक्त खड़े थे संजय दत्त के साथ जब उन पर आतंकवाद के आरोप थे, आज क्या वजह है कि ये दोनों कलाकार मोदी जी से यह तो सवाल पूछते हैं कि आम चूस के खाते हो या काट के खाते हो, मगर जब एक फिल्म स्टार के बच्चे को टारगेट किया जा रहा है सिर्फ इसलिए क्योंकि भारतीय जनता पार्टी को शाहरुख खान को टारगेट करना है, तो मैं समझना चाहता हूं अक्षय कुमार और अजय देवगन से कि वो आखिर शाहरुख खान के साथ क्यों नहीं है। मेरे अपने पसंदीदा अमिताभ बच्चन इस मुद्दे पर खामोश क्यों हैं? अमित जी, आप भूल गए कि बोफोर्स मामले पर आपको और आपके परिवार को किस तरह से टारगेट किया गया था।
क्या आप इस बात को नहीं समझते हैं? क्या इस मौके पर, चलिए आप कोई बयान ना दें, मगर आप मन्नत जा सकते थे जिस तरह से शाहरुख खान के लिए सलमान खान वहां पहुंचे थे। मैं आपसे समझना चाहता हूं कि आप लोग सब खामोश क्यों हैं? और अब मैं आपको बताने वाला हूं दोस्तों कि नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो का जो पूरा केस है कितना वाहियात है और मीडिया का किरदार इसमें कपिल शर्मा कॉमेडी शो से कम नहीं है। सबसे पहले दोस्तों, Aaryan खान के ड्रग कार्टेल्स के साथ रिश्ते हैं, इसको लेकर क्या प्रमाण है नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पास? नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के पास सिर्फ व्हाट्सएप चैट्स हैं Aaryan खान के, और वो जो व्हाट्सएप चैट्स हैं दोस्तों वो आज से कई महीनों पहले हुए थे। मैं आपको बताता हूं उस व्हाट्सएप चैट में क्या है। आपके स्क्रीन पर दोस्तों रिपब्लिक भारत की व्हाट्सएप चैट जो कि न्यूज लॉन्ड्री की मनीषा पांडे ने पेश किया है। देखिए, इसमें Aaryan खान और Ananya Pandey के बीच में बातचीत हो रही है और Aaryan खान कह रहे हैं क्या गांजा मिल सकता है? जवाब में Ananya Pandey कहती हैं गांजा मिल जाएगा। अब इसके आधार पर इन्होंने इस, ये लोग इस निष्कर्ष, इस कंक्लूजन पर पहुंच चुके हैं कि Aaryan खान के इंटरनेशनल ड्रग कार्टेल्स के साथ रिश्ते हैं। ये Aaryan खान नहीं हो गया, पाब्लो एस्कोबार हो गया। <laughs> ये पूरा मामला ऐसा लगता है कि नेटफ्लिक्स का नार्कोस सीरीज चल रहा है। और इस मुद्दे पर क्या कहा है Aaryan खान ने, मैं आपको पढ़ के सुनाना चाहता हूं। Aaryan खान ने ड्रग्स केस में व्हाट्सएप को लेकर दी दलील। क्या दलील दी आपकी स्क्रीन पर? विशेष अदालत के आदेश के खिलाफ उच्च न्यायालय में अपनी अपील में Aaryan खान ने कहा है कि उनके मोबाइल फोन से लिए गए व्हाट्सएप चैट को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। तेईस साल के Aaryan ने दावा किया है कि जहाज पर NCB के छापे के बाद उनसे कोई ड्रग्स बरामद नहीं हुए और वे अरबाज मर्चेंट तथा आचित कुमार को छोड़कर अन्य किसी आरोपी को नहीं जानते। बता दें, अभी तक NCB इस मामले में करीब 20 लोगों की गिरफ्तारी कर चुका है। अपील में कहा गया है, अब यहां पर Aaryan खान क्या कहते हैं, Aaryan की जिन व्हाट्सएप चैट्स को जरिया बनाया जा रहा है वो चैट घटना से काफी पहले की है। इस चैट का मामले से कोई लेना देना नहीं है। इन चैट को गलत तरीके से पेश किया जा रहा है। और गलत तरीके से पेश कैसे किया जा रहा है दोस्तों, आपको एक और मिसाल देता हूं। इस देश का सबसे ज्यादा देखे जाने वाला नेटवर्क है इंडिया टुडे। हम्म, इंडिया टुडे ने बाकायदा एक पूरी स्टोरी चलाई। आपकी स्क्रीन पर दोस्तों उसकी कुछ तस्वीरें चल रही हैं जो इंडिया टुडे ने खबर चलाई। खबर क्या चलाई मैं आपको बताता हूं। खबर यह चलाई कि जब इन व्हाट्सएप चैट्स में जिसमें आर्यन ने Ananya Pandey से पूछा कि गांजा मिल सकता है क्या, Ananya Pandey ने जवाब दिया हां गांजा मिल जाएगा। तो इन्होंने खबर यह चलाई कि जब Ananya Pandey से नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो ने पूछा कि भाई आप इस व्हाट्सएप चैट पे क्या कहना चाहते हैं, तो उस पर Ananya Pandey का कहना था I was joking. अब आप कहेंगे Abhishar जी आप ये I was joking इस तरह से क्यों कह रहे हैं, शायराना अंदाज में, पोएटिक अंदाज में? मैं आपको बताता हूं, इन्होंने जो पूरी कहानी चलाई है ना, वो इस आधार पर चलाई है कि Ananya Pandey के पिता कौन है? चंकी पांडे। चंकी पांडे किस फिल्म में काम कर रहे थे? हाउसफुल। और हाउसफुल में एक डायलॉग था जिसमें चंकी पांडे बार-बार कहते हैं I am joking, I am joking, हर चीज पे वो कहते थे। इंडिया टुडे ने इस आधार पर पूरी कहानी बता दी जिसका हकीकत से कोई नाता नहीं था। मैं आपको बताता हूं हुआ क्या था। नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के सामने तमाम पत्रकार बैठे हुए थे, वो आपस में बात कर रहे थे कि भाई जब ये WhatsApp chat narcotics control bureau Ananya Pandey को दिखाएगी तो Ananya Pandey अपने पिता की फिल्म का डायलॉग इस्तेमाल करेंगे और कहेंगी I am joking. ये पत्रकार आपस में मजाक कर रहे थे और इंडिया टुडे ने पत्रकारों के इस मजाक पर पूरी कहानी बना दी। <laughs> अब मैं आपको बताता हूं दोस्तों, इस मुद्दे पर एनडीटीवी पत्रकार सौरभ गुप्ता ने क्या कहा है जो आपके स्क्रीन पर है। सौरभ गुप्ता, एनडीटीवी पत्रकार, आपके स्क्रीन पर। This whole story that Ananya Pandey told the Narcotics Control Bureau, I was joking, shows what rubbish passes off as, as news these days. This originated when someone said her answer to Narcotics Control Bureau questions would be, I'm a joking, a famous Chunky Pandey dialogue. This is completely cooked up. Saurabh Gupta बता रहे हैं कि पत्रकार अपने आपस में मजाक कर रहे थे और मजाक यही कर रहे थे कि भाई जब Ananya Pandey से पूछा जाएगा इस व्हाट्सएप चैट के बारे में तो वो कहेंगे वो अपने पिता की फिल्म का डायलॉग इस्तेमाल करेंगे। मगर इंडिया टुडे ने देखिए उस पर पूरी कहानी बता दी। और बात इंडिया टुडे की भी नहीं है, ये कोई बॉम्बे टाइम्स है साहब, टाइम्स ऑफ इंडिया से जुड़ा हुआ। According to reports, Ananya Pandey agreed to arrange ganja for Aryan Khan. When NCB showed the chat to Ananya Pandey on Thursday during the questioning, she replied, I was joking. Media इस मामले में इस तरह से रिपोर्टिंग कर रहा है। और बात यहां नहीं रुकी। जब I was joking वाले मामले में नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारी के बारे से पूछा गया तो नारकोटिक्स कंट्रोल ब्यूरो के अधिकारी ने कहा कि यह बकवास है। क्या कहा उन्होंने आपकी स्क्रीन पर? When Narcotics Control Bureau officials emerged, a couple of reporters asked whether Ananya had said she was joking. He denied that anything of this sort happened.
खुद NCB कह रहा है कि यह बकवास है और यह बकवास दोस्तों चलाई जाती है खबरों के नाम पर। मगर अगर NCB इसे बकवास कर रहा है तो कृपया उनके जो प्रमुख हैं Samir Wankhede, वो अपने आचरण को लेकर कुछ सवालों के जवाब दें। पहली बात तो वो जिस तरह से हर टीवी चैनल पर आके इंटरव्यू दे रहे हैं, दोस्तों किसी भी सरकारी अधिकारी को वो इतनी आसानी से।